जय हिंद साथियों, नमस्कार, राम राम सभी को, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Dream EXAM में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, नगरपालिका भर्ती को लेकर, राजस्थान नगरपालिका सफाई कर्मचारी भर्ती को लेकर काफ़ी ज़्यादा अपडेट आप लोगों को यूट्यूब पे देखने को मिलेंगे। हमने भी पहले वीडियो बनाया था एक कि भर्ती पे लगी रोक, उस पर काफ़ी लोगों ने काफ़ी ज़्यादा जो है नेगेटिव कमेंट्स किए थे। लेकिन मेरे भाई, हम आप लोगों का बुरा नहीं चाहते, जो अपडेट हमारे पास आती है वो हम आप लोगों तक पहुँचाते हैं ताकि गरीब लोगों का भला हो सके और आप लोगों को नौकरी मिल सके। हमारा मकसद केवल ये होता है और आप लोगों की एक तरीके से हेल्प भी हो सके, ठीक है। अभी आप लोगों को ये, आप लोगों के मन में, सभी के मन में मेरे भाई बहुत ज़्यादा इंतज़ार आप लोग कर रहे हैं। मेरे पास काफ़ी लोगों का कॉन्टैक्ट भी है, काफ़ी बड़े अधिकारियों ने भी मेरे पास कॉल किया है, क्योंकि हम ये अपडेट वगैरह डालते हैं तो उन्होंने कहा है कि आप लोग अच्छी खबर देते हो इसलिए। बाकी काफ़ी लोग तो मिक्स कर देते हैं, पता नहीं क्या क्या ही कुछ भी बोल देते हैं, कुछ पता है नहीं। तो यहाँ पे ध्यान दो, केवल मैं इतनी सी बात कर रहा हूँ कि कितनी तारीख से लगेंगे फॉर्म, ठीक है। इस मैटर में बात करते हैं सबसे पहले तो कि आपकी भर्ती कब आएगी, क्योंकि आप लोग हो रहे हो निराश और हम आप लोगों को निराश नहीं करना चाहते। हम आप लोगों के साथ हैं, जिस भी तरीके से आप कहना चाहोगे उस तरीके से हम आपके साथ हैं। मैंने पहले भी बताया था और आज भी कह रहा हूँ, भाई आप लोगों के साथ हैं, आप लोगों को पल पल की अपडेट देना हमारा फ़र्ज़ है और हम इस फ़र्ज़ को पूरा कर रहे हैं। अब आप लोगों का फ़र्ज़ है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, ठीक है। आप लोगों का नोटिफिकेशन आना था, कब आना था मेरे भाई? यहाँ पे आप लोगों का नोटिफिकेशन की बात करें तो आपका जो नोटिफिकेशन था वो आना था कितनी तारीख को यहाँ पे भाई 20 अप्रैल को आप लोगों का नोटिफिकेशन आना था, लेकिन ये किसी कारण से लेट हो गया। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी भर्ती परमानेंट रुक गई है, आपकी भर्ती नहीं रुकी है। जहाँ तक हमें सूचना मिली है 27 से और यहाँ पे 30 अप्रैल के बीच में आप लोगों के फॉर्म शुरू होने की पूरी पूरी संभावना यहाँ पे जताई जा रही है। 27 से 30 अप्रैल के बीच में पूरी पूरी संभावना जताई जा रही है कि आप लोगों के जो फॉर्म है वो लग जाएंगे, आप लोगों के आवेदन जो है वो क्या हो जाएंगे, शुरू हो जाएंगे। आवेदन जो है वो क्या हो जाएंगे, शुरू हो जाएंगे। प्यारे साथियों, ये तो आप लोगों के आवेदन की बात हो गई कि आप लोगों के आवेदन जो है 27 से 30 अप्रैल के बीच में क्या हो जाएंगे, शुरू हो जाएंगे। ये जो है अनुमान है और 99% आप लोगों का ये डेट जो है आप लोगों की फिक्स रहने वाली है, ठीक है। मैंने केवल ये कहा था कि भर्ती पे कुछ टाइम के लिए रोक लगी है, 5 7 10 दिन भर्ती लेट हुई है। मैंने ये नहीं कहा कि भर्ती आपकी रद्द हो गई है। काफ़ी लोगों ने मतलब कि एक नेगेटिविटी में इस चीज़ को लेके कि मैंने ये कहा है भर्ती रद्द हो गई है, तो मेरे भाई भर्ती आप लोगों की रद्द नहीं हुई है। और बात रही सबूतों की, तो मेरे भाई जो विभाग के अंदर से जो जानकारी होती है वो हमारे पास आती है तो हम आप लोगों को न्यूज़ दे देते हैं। हमारे पास जो खबर होती है वो हम आप लोगों को बता देते हैं। भगवान तो भाई हम भी नहीं हैं कि आप लोगों को बिल्कुल 100% कि भाई इतने बज के इतनी मिनट पे आएगा, इतनी तारीख को फिक्स होगा। तो ये चीज़ें तो देखो मेरे भाई किसी को भी नहीं पता, जो अधिकारी बड़े बड़े बैठे हैं उनको भी ये चीज़ें नहीं पता। केवल एक अनुमानित तिथि है कि जो बात हुई है अधिकारियों से, उन्होंने यही कहा है 27 से 30 अप्रैल के बीच में आप लोगों के फॉर्म जो है शुरू हो जाएंगे, ठीक है। मई का महीना भी आप लोगों का नहीं लगना, आपका अप्रैल में ही सारी चीज़ें शुरू हो जाएंगी। आप अपने डॉक्यूमेंट्स पे खासकर ध्यान दो। अभी डॉक्यूमेंट्स की भी बात करेंगे, आप लोगों को क्या क्या चाहिए, बार बार आप लोगों के डाउट जो है बने हुए हैं, ध्यान दो। सबसे पहले एक आप लोगों का बीच में एक छोटी सी जानकारी दे दूं, जो भी साथी जिन्होंने भी जो पढ़े लिखे हैं और SSB ट्रेडमैन का फिजिकल कर रखा है, एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, constable, tradesman, driver, cook, sweeper सारी पोस्टों से, तो चक्षु पब्लिकेशन का बुक मार्केट में आ चुका है। आप लोग मार्केट से परचेज कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है। 20 प्रैक्टिस सेट आप लोग को इसमें मिलने वाले हैं, जिसमें आप लोगों को बहुत सारे प्रश्न यहाँ पे मिलेंगे, तो इसको आप परचेज कर सकते हैं। बिल्कुल आप लोगों को एग्जाम में बहुत हेल्प करने वाली है, SSB वालों के लिए बता रहा हूँ। अभी अपने वापस मुद्दे पर आते हैं और बात करते हैं अपनी, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को बताएं कि आप लोगों का यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स के बारे में, तो मेरे भाई सबसे पहला ही डॉक्यूमेंट्स है अनुभव प्रमाण पत्र, ठीक है। अनुभव प्रमाण पत्र, अनुभव प्रमाण पत्र, देखो मैं एक एक डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे लिख देता हूँ। अनुभव प्रमाण पत्र, और अनुभव प्रमाण पत्र का बहुत ज़्यादा लोगों को समस्या भी थी, वो मैंने आप लोगों को बताई भी थी, ठीक है। एमडी यादव बानसुर के नाम से आपको एक इंस्टाग्राम आईडी बताई थी मैंने, इस पर आप मेरे साथ एक बार बात कर लें, संपर्क कर लें, आप लोगों को कोई भी अगर दिक्कत आती है, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोगों को बता दूं, मैं डायरेक्ट यहाँ पे बात करते हैं। अनुभव प्रमाण पत्र के बाद में बात आती है आप लोगों की, यहाँ पे आप लोगों को आधार कार्ड, क्या है आधार कार्ड, क्या है मेरे भाई आधार कार्ड। आधार कार्ड के बारे में तीसरा जो डॉक्यूमेंट है वो है आप लोगों के पास जन आधार कार्ड, जन आधार कार्ड, ठीक है। उसके बाद में आप लोगों का जो डॉक्यूमेंट्स आता है वो आता है चरित्र प्रमाण पत्र। क्या आता है चरित्र प्रमाण पत्र। ये सब कहाँ मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, ये भी हम बात करेंगे, चरित्र प्रमाण पत्र। उसके बाद अगला जो डॉक्यूमेंट्स आता है आपका वो क्या आता है, ध्यान देना इधर। चरित्र प्रमाण पत्र के बाद आप लोगों का आता है चरित्र प्रमाण पत्र। आप लोगों के पास दो में से कोई भी हो, आप स्कूल से भी बनवा लेना अगर आप पढ़े लिखे हो, नहीं पढ़े लिखे हो तो सरपंच से बनवा लेना चलेगा, ठीक है। दूसरी बात करते हैं यहाँ पे एक आप लोगों का विवाह, विवाहित, अगर विवाह हो चुका है तब तो विवाह प्रमाण पत्र चाहिए, विवाह प्रमाण पत्र। अगर विवाह नहीं हुआ है तो अविवाहित का प्रमाण पत्र मैं बताऊंगा कहाँ से मिलेगा, ठीक है। अविवाहित प्रमाण पत्र जरूरी है मेरे भाई, ये चीज़ें समझ गए। अगर शादी हो गई है तो बच्चों के जन्म प्रमाण पत्र, खुद का तब चाहिए जब मार्कशीट नहीं है, बच्चों का जन्म प्रमाण पत्र अगर शादी हो गई है तो बच्चे हैं तो ठीक है, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। सातवीं कंडीशन जो आप लोगों की है कि आप लोगों को यहाँ पे आप लोगों को क्या चाहिए, यहाँ पे सबसे पहली बात आप लोगों को मार्कशीट, अगर आप पढ़े लिखे हैं तो जितनी ज़्यादा क्वालिफिकेशन है आप लोग वहाँ पे लगा सकते हैं अपनी मार्कशीट। और एक होता है जन्म जन्म प्रमाण पत्र, अगर मार्कशीट नहीं है तो आप जन्म प्रमाण पत्र लगा सकते हैं, जन्म प्रमाण पत्र मित्र से बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी यहाँ पे, ठीक है। तो ये आप लोगों का एक आप लोगों का यहाँ पे हो गया राशन कार्ड, क्या हो गया राशन कार्ड। एक पुलिस वेरिफिकेशन के बारे में काफ़ी लोग बार बार पूछ रहे हैं कि सर पुलिस वेरिफिकेशन कब लगेगा, तो पुलिस वेरिफिकेशन तब लगेगा जब आप लोगों की ज्वाइनिंग हो जाएगी, आप लोगों को तब आपका वेरिफिकेशन किया जाएगा डॉक्यूमेंट्स का, तब आप लोगों को। अब देखो मेन मुद्दे की बात, देखो भाई डॉक्यूमेंट एक बार देख लेता हूँ सारे हो गए क्या।
एक आप लोगों को यहाँ पे जो फ़ोटो चाहिए, टी सी वी सी कोई ज़रूरी नहीं है आप लोगों के पास, टी सी नहीं है तो भी चलेगा, ठीक है। अगर आप शादी हो रखी है, सबसे पहले बात करते हैं अनुभव प्रमाण पत्र से ही शुरू करते हैं। अनुभव प्रमाण पत्र जो है कहाँ का चलेगा, तो मेरा भाई आप लोग अगर किसी ढाबे वाबे से बनवाते हैं, छोटे मोटे ढाबे से या कहीं परचूनी की दुकान से, किसी छोटे पेट्रोल पंप से, तो मेरे भाई ये सब नहीं चलेंगे, ठीक है। ये जब जांच होगी तो आप लोगों को बाहर निकाल दिया जाएगा। क्यों निकाल दिया जाएगा? क्योंकि आप लोगों को पता है कि भाई सफाई कर्मचारी का काम है वो किसी बड़े स्तर पर ही होता है। ज़्यादा सफाई कर्मचारी कहाँ होते हैं? जहाँ बड़ा स्तर, जैसे कोई बड़ा वीआईपी होटल है वहाँ से बनवा सकते हो। कोई आप लोगों का स्कूल है, बड़ा स्कूल है, कॉलेज है, कोई हॉस्पिटल है बड़ा, वहाँ से आप बनवा सकते हो। नगर पालिका के ठेकेदार से आप बनवा सकते हो। ये नहीं है कि रोड बनाने वाले ठेकेदार से आपने बनवा लिया, वो नहीं चलेगा, फिर वो सफाई, क्योंकि रोड बनाने वाला कहाँ आपसे सफाई करवाएगा भाई, वो तो आपसे सीमेंट डलवाएगा उसमें, तो वो आपसे सफाई नहीं करवाते हैं, तो वो भी आप लोगों का नहीं चलेगा। मैंने जो कंडीशन आपको बताई है उन कंडीशन में अगर आपका है तो वो आप लोगों का चल जाएगा। समझ में आई बात? उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे चरित्र प्रमाण पत्र जो है, और एक और भाई आय प्रमाण पत्र आप लोगों का, ठीक है। आय प्रमाण पत्र आपका नहीं है तो आपके पिताजी का, माताजी का, जिसका भी है वो बनवा लो। ये ई-मित्र से फॉर्म मिलेगा, ये भी, और ये भी आप लोगों को अविवाहित का फॉर्म भी ई-मित्र से मिलेगा। इस पर सरपंच की मोहर लगेगी, ध्यान रखना। नोटेरी करवाना चाहो तो नोटेरी करवा लो, जो भी करवाना है किसी रजिस्टर्ड अधिकारी के साइन होंगे इस पर, ठीक है, कि आप अविवाहित हो, इस चीज़ का सबूत उनको चाहिए। विवाह हो चुका है तो यहाँ पे क्या चाहिए आप लोगों को, शादी का जो इनके विवाहित का विवाह का प्रमाण पत्र चाहिए। शादी नहीं हुई है तो अविवाहित का प्रमाण पत्र चाहिए। आय प्रमाण पत्र आपके पिताजी या माताजी का यहाँ पे लगेगा, आपका है तो आपका लग जाएगा। परिवार में कोई गवर्नमेंट सर्वेंट ना हो इसलिए ये, ये चीज़ आपसे मांगते हैं, ठीक है। उसके बाद में आप लोगों का चरित्र प्रमाण पत्र स्कूल से, सरपंच से, कहीं से भी आप लोग बनवा सकते हैं ये चरित्र प्रमाण पत्र, ठीक है। अगर आप दोनों बनवा लेते हैं और भी बेस्ट रहेगा, स्कूल का भी और सरपंच का भी। इतनी सी बात आप लोगों की थी। मार्कशीट अगर है तो जन्म प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं है, अगर जन्म प्रमाण पत्र नहीं है और मार्कशीट है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर आपकी शादीशुदा है और बच्चे हो चुके हैं तो बच्चों का जन्म प्रमाण पत्र भी आपको लगाना पड़ेगा, पूरा बायोडाटा आपको दर्शाना पड़ेगा, वरना आपका फॉर्म जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। इतनी सी बात केवल है। और आपको ज़्यादा दिक्कत आती है तो ये इंस्टाग्राम आईडी है अपनी, इस पर आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं, एम डी यादव बानसुर के नाम से, ठीक है। आज के लिए इतना ही रखते हैं। सभी को जय हिंद, जय भारत।